नमस्का दोस्तों आज हम mathematics से कुछ important question लाएं और उन important question को कैसे आसान trick से solve करेंगे इसके भी बारें इस विडियो में चर्चा करेंगे जैसे की question में पुछाई गया एक बटा बारो प्लस एक बटा बीस प्लस एक बटा टीस प्लस डॉट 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 प्लस एक बटा 156 को कैसे solve करेंगे सबसे असान से उपाई इन सभी को LCM लेजी और LCM लेने के बाद यहाँ पर भेलू को प्लस किजिए जैसे नॉर्मल प्रोसेस से लेते हैं तो लेकिन दोस्तों बता दे उस प्रोसेस से अगर आप बनाते हैं तो फस जाएंगे कि कि यहाँ पर 20 में जो है संख्या वो नहीं पता है हमें क्या क्या संख्या मौझूद है लेकिन यहाँ पर जो है 12 के बाद 20 20 के बाद 30 दिया इया उसके बाद 156 दिया इया आई इन सभी को 1 by 1 करके बनाते हैं और किस प्रकार से हम आसानी तरीके से solve करेंगे यह अभी बात आपको सिखाएंगे जैसे कि यहाँ पर 12 दिया गया है तो 12 को हम सबसे पहले क्या करेंगे दोस्तों तो फैक्टर करेंगे तो अगर करते हैं तो कितने होते हैं 3 into 4 3 into 4 को हम 12 को लिख सकते हैं उपर में एक है तो एक को प्लस को लिखेंगे उसके बाद दोस्तों यहाँ पर उपर में एक है तो उपर में एक लिख देंगे अब 20 को फैक्टर करेंगे तो 4 into 5 से हम फैक्टर कर सकते हैं सबसे पहले हम लोग सिखना पड़ेगे यहां चार, चार, पांट, शे, साथ, आठ, नो, दस, गारो, बारो इस तरह से करके आगे भी चलते चाहरा है यानि कि जो भी हो रहा है पहले छोटी संख्या फिर बड़ी संख्या पहले छोटी संख्या फिर बड़ी संख्या उसी प्रकार से 156 को अगर हम लोग 12 और 13 को अगर हम मल्टिप्लाई करते हैं 12 और 13 को मल्टिप्लाई करने पर 156 मोजुद हो जाएगा अब 12 और 13 के अलावे भी बहुस तरह से संख्या होगा जिसको गुना करने पर 156 आएगा लेकिन यहां पर पहले छोटी संख्या लेना फिर बड़ी संख्या लेना यह बात हमें कैसे जानेंगे इधर जो देखें इस इस एक्वेशन से देखकर हम आकडा लगा सकते हैं कि इसमें भी 12 और 13 होगा अब इसको हम किस परकार से करेंगे दोस्तों इसको हम इस परकार से लिखते कैसे लिख सकते देखेगा 1 बटा 3 माइनस 1 बटा 4 हम लिख सकते किसको इस portion को कैसे लिख सकते एक चोटी से नजर यहां पर डाली अगर कहीं पर लिखा हुआ है one बटा three minus one बटा four अगर हम इसको general methods अगर हम दोस्तों लेते हैं तो नीचे में कितना आ जाएगा दोस्तों 12 नीचे में आ बारो और यह हो जाएगा चार और यह हो जाएगा कितना एक ठीक है यह हो जाएगा चार और यह हो जाएगा कितना तीन हो जाएगा ठीक है दोस्तों फिर चार में एक चला जाएगा तो कितना बचेगा एक बचेगा तो एक बचेगा तो एक बटा बारो यह औरेडी मोजुद ह यानि कि पहले जैसा question के जैसा हमारा फिर से मिल जाएगा इसलिए हम इसको इस परकार से लिख सकते हैं यानि जब इसको हम इस परकार से लिख सकते हैं इसको भी सेम इसी परकार से लिखा जा सकता है यानि कि 1 बटा 4 माइनस 1 बटा 5 हम इसको ऐसे लिख सकते फिर दोस्तों इसको भी हम 1 बटा 5 माइनस 1 बटा 6 लिख सकते उसके बाद प्लस डोडोडोडोडोडोडोडोडोड चलते चलेगा उसके बाद दोस्तों 1 बटा 12 माइनस 1 बटा 13 हम इसको भी इस परकार से लिख सकते अब देखे यहां पर दोस्तों-1-4 प्लस 1-4 इसको दोनों का आपस में हम क्या करेंगे राइट करेंगे यानि वन बटा थिरी माइनस हो जाएगा कितना वन बटा थेरो हो जाए अगर हम इन दोनों का एलसय में लेते हैं दोस्तों तो नीचे में कितना आजाएगा अब यहां पर क्या करेंगे 39 हो जाए इसको गुना कर देंगे करो गुना करके घटाने पर आएगा 10 यानि 10 बतर 39 इसका जो है क्या हो जाएगा तो हमने सिखाए कि इस वीडियो के मैंधम से कम से कम समय में किस परकार सापासानी ट्रिक के मैंधम से दोस्तों इस को सोट आउट कर सकते हैं कुछ इसी परकार से और को बनाते हैं और आपको बैटर तरीके से हम यहां पर समझाएंगे तो अगला कोश्चन वीडियो की स्क्रीन फुर आच चुके हैं दोस्तों देखें देखें देख पार हैं यहां पर 10 लिखा हुआ तो सेम उसी के कोस्टन के से हम करेंगे इसको हम फैक्टर कर लेंगे फैक्टर कैसे करेंगे दोस्तों दो इंटू पांच के हिसाब से हम 10 को फैक्टर करेंगे उसके बाद यहां पर प्लस का साइन प्लस लिखेंगे उसके बाद यहां पर पांच इंटू एट का साइन के हिसाब से हम करेंगे आठ अभास होंगे यह इहां पर देखे दोस्ते दोनों का different कितने इन दोनों का different team है यानि कि यहां पर वेश्य संख्या से इसको factor करनेuj जिसके संख्या मेर में में पर इपर नहिए तो आसान सा तरीका है अगर फ्रकी आपको पत्र चल जाए कैसे निकालना है आपको इस भरकार से आपर करके निकाल सकते है वहां एवान लिख देंगे अब जिसी उपर वाले कोश्टन पर लिखेंगे अलग लग करके अलग-लग और रखे के बाद से यहीं लागातार तै उस कंडिसन में किया यहां पर होगा दोस्तों इहां पर 3 किया है 13 है तो 3 जब different हो जाएगा तो सभी से क्या करेंगे एक बटा 3 हमें बाहर में multiply करने पढ़ेंगे क्यों करने पढ़ेंगे क्योंकि यहां पर ten-team का difference और यहींपर क्या होता है चार का difference और इक बटा द था है तो एक बटा 5 होता अब इसको हम लिख सकते हैं दोस्तों one बटा two-one 1 बटा 5 ऐसी नहीं लेख सकते अगर सिप यह बहलू अगर नहीं लेंगे तो आप यह बहलू भी नहीं ले सकते क्योंकि यह continue नहीं है इस बात को भी खास आप खयार रिखिएगा ठीक है क्योंकि अगर हम छोटी से एक एक जामपल अगर देखेर यहां पर अगर हम समझाने का क इप्लाइ करते हैं तो यह आता है कि नहीं आता है ही छहां है पर करेंगे देखें यहां पर ठीक हिसको क्या हुग वाणरे ठीक हमारा हो गया अभी कितना हो जागा दोस्तों पांच-दुना दस नीचे में किटने, पांच-दुना द barbecue थैस然后 ऑनलड़ जागा तो कितना हो जा जाएगा उसके बाद यहां पर एकबड़ाथ है उसके बाद यहां पर दोस्तोर एकबड़ा-8 है उसको फिर फिर प्लस है फिर एकबड़ा-8 है मा-इस बड़ा मा-इस धाही से sz banget हे-धड़ा कितने चबड़ा यह सारे संख्या को लिख दिये लिखने के बाद दोस्तों एक बटा 5 माइनस प्लस एक बटा 5 माइनस एक बटा 8 प्लस एक बटा 8 माइनस एक बटा गारो प्लस एक बटा गारो यहाँ पे जो भी संख्या होगा सारे संख्या कट जाएगे लेकिन अंतीम संख्या आपका दोस्तों वन बटा 3 भेकेट में रहेगा 1 बटा 2 माइनस वनबटा 26 इतने ही संख्य आपका बचा होगा उसके बाद जैसे हम इसको एलस्य हम लेते हैं दोस्तों तो यहां पर एलस्याद लेंगे तो यहां हो जागे दो और यह हो जागे कितना दोस्तों 13 यानि कि इसका एंसर कितने होंगे दो बटा 13 इसका जो है सही अंसर हो जाएं तो दोस्तों कैसा रहा है यह वीडियो देखकर आपको नीचे कमेंट करें जरू इकतला करिएगा वीडियो पसंद लग रहें तो लाइक सबसे जादा माइन हखता है तो आएज दोस्तों इसको हम कैसे निकालते हैं बहुत ही तरीके से कैसे हम ज्याद करेंगे यह चीज़िया पर हम देखते हैं बहुत ही आसा है दोस्तों अगर हम यह दी हम दोस्तों एक्स प्लस थिरी यानि एक्स प्लस थिरी के जगह पर अगर हम एक रख देते हैं याद रिखिएगा जहां पर एक्स प्लस थिरी है वहां पर अगर हम एक रखते हैं तो क्या आता है यह सबसे बड़ी बात है तो आईए यहाँ पर समझते अगर हम x plus 3 के जगह पर अगर हम एक रख देते हैं तो क्या होता है यह चीज सबसे ज़्यादा माइने रखता है इस question में तो आईए यहाँ पर समझते दोस्तों यहाँ पर x होगा और x plus 3 होगा ध्यान रखेगा तो यहाँ पर देखे इसका value कितन दोष्माण अब गराभन में कितना है दोस्तों थ cómo tu घकब रखे शोल अब यहाँ पर अगर ठीड-त capaci 3 x-3 के जगह पर हम क्या प्लेस करेंगे 1 तो यहां पर देखिए 1 के पावर यहां पर कितने हो जाएंगे 5 यहने 1 निके पड़ा पर कितने हो जाएंगे उन फैंध 1 प्लस 1 बरावर कितने हो जाएंगे दोस्तो टू यही आपका किया हो और नहीं है यह साहीं एंसर हो जाएगा है ना दोस्तों की गजब कर ट्रीक काफे मज़दार ट्रीक यह वीडियो कैसी लगी नीचे कमेंट लिखेगा जरूर आयों अच्छे तरीके से यहाँ पर समझते और समझाने का कोजिस करते हैं दोस्तों यहाँ पर बहुत ही गजब कर्दावर्टीक है इस तीज़ को ध्यान रिखेगा यहां पडिखेगा अब यहां पर देखिए कि यहां परने कर दीया गिए यह एक परहने प्लेस कर थे प्लेस करती हैं तो एक गारो के पावर गारो प्लस फशलता प्लस की दिलीन प्लस सकते हैं तो यह अगर गार्ट匠 इस equation पर अगर one के जगह पर यानी एकक के जगह पर one place करते तो हमारा मात बात ही बन जाएगी वो बात कैसे पता चलेगा, इस equation से पता चलेगा, one बटा कितने हो जाएगा, दोस्तों यहां पर 15, बराबर कितने होजाएगा, what, अब यहां पर देखें दोस्तों कि किस प्रकार्स हम इस question को बनाते बहुत ही इंट्रेस्टेर बहुत ही अच्छे तरीके से यहां पर हमको समझाएंगे step by step इसका value 1 हो जाएगा minus यहां पर हो जाएगा दोस्तों कितना 1 बटा 1 हो जाएगा ठीक है बराबर 1-1 बराबर कितने हो जाएगा दोस्तों जीरो यानि इस question का answer हमारा क्या निकल के आया दोस्तों जीरो कितना आया जीरो आय होप आप सभी समझ पा रहे होंगे इसकी स्कॉस्टन को कैसे सोट करते हैं अब नीचे आप हमें कमेंट करके बताएगे दोस्तों यह वीडियो आपको कैसे लगी वीडियो पसल लगे कि नहीं लगे नीचे कमेंट लिखेगा जरूर मिलते हैं हुआ है